अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी यूपी फिरोजाबाद की शादियों में बनने वाले chicken naan gosht की recipe, जिसको हम बनाने वाले एकदम ऑथेंटिक और ट्रेडिशनल तरीके से। कुछ हटके ही रेसिपी है, तो एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। रेसिपी पसंद आए प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को SUBSCRIBE और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कर दीजिएगा। तो chicken naan gosht बनाने के लिए हमने यहाँ पर 500 ग्राम चिकन ले लिया है। अच्छे से हमने इसको वॉश कर लिया है। अब यहाँ पर हमने एक वेसल रख लिया है। ट्रेडिशनली तो ये कढ़ाई में यानी लोहे की कढ़ाई में बनाया जाता है, बट हर किसी के पास अवेलेबल नहीं होती, तो यहाँ पर हमने एक वेसल ले लिया है। इसमें ऐड कर देना है हमने 150 ग्राम ऑयल। ऑयल की क्वांटिटी इसमें ज़्यादा जाती है। और देखिए यहाँ पर हमने मस्टर्ड ऑयल लिया है। अच्छे से हमने इसको धुएंदार गर्म कर लेना है। तो ऑयल को हमने गर्म करने के लिए रख दिया है। अब यहाँ पर हमने छः से सात लहसुन की कलियाँ ले ली हैं, एक इंच का अदरक का टुकड़ा, इनको हमने कूट लेना है। ये देखिए इस तरह से। और अब इसमें आधा कप पानी ऐड कर लेंगे। ये हमारा जो लहसुन अदरक का जो पानी था वो तैयार हो गया है। अब देखिए ऑयल भी इधर गर्म हो चुका है, एकदम धुएंदार गर्म हो चुका है। तो फ्लेम को यहाँ पर लो कर दीजिए एकदम। और अब इसमें ऐड कर देना है हमने प्याज। तो मैंने यहाँ पर 150 ग्राम यानी 150 ग्राम प्याज लिए हैं 500 ग्राम चिकन के लिए। आधे प्याज यहाँ पर हमने देखिए फ्राई करने हैं। तो हमने प्याज ऐड कर दिए हैं, इनको हमने फ्राई करने के लिए छोड़ दिया है। और इसी के साथ ही हमने कुछ मसाले भी ऐड करेंगे। अब फ्लेम को हाई कर लीजिए। और मसालों में यहाँ पर हमें लेना है दो तेज़पत्ते, तीन हरी इलायची, एक बड़ी इलायची, वन फोर्थ जायफल, आधा छोटे चम्मच ज़ीरा और आधा छोटे चम्मच काली मिर्च, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा, एक जावित्री का फूल, चार लौंग, ये ऐड कर देंगे। इनको हमें हल्का सा क्रैकल कर लेना है प्याजों के साथ। तो देखिए यहाँ पर मैंने कुछ सेकंड के लिए मसालों को क्रैकल कर लिया है। अब हमने जो अदरक लहसुन का पानी बनाया था वो ऐड कर देंगे। अब हमने अदरक लहसुन के साथ ही प्याजों को गोल्डन फ्राई करना है। हाई फ्लेम कर दीजिए, अच्छे से मिक्स करते रहिए, जले ना प्याज, और इनको गोल्डन फ्राई होने के लिए छोड़ दीजिए। तब तक यहाँ पर हमने देखिए छः से सात काजू ले लिए हैं और छः से सात ही हमने बादाम लिए हैं। इनका हमने पाउडर बना लेना है। तो यहाँ पर एक फाइन सा पाउडर बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए हमने पाउडर बना लिया है, इसको साइड कर देना है। अब यहाँ पर चेक कर लेते हैं प्याजों को, और प्याज देखिए गोल्डन फ्राई हो गए हैं इस तरह से। और अब इसमें एक बड़ा चम्मच यानी एक टेबल स्पून हल्दी ऐड कर देंगे। फ्लेम को लो कर लीजिए ताकि हल्दी जले ना। हल्का सा मिक्स करेंगे, बस एक मिनट हमने पकाना है हल्दी को ताकि ये जले ना। और एक मिनट हो चुका है, इसमें ऐड कर देना है चिकन। फ्लेम को लो किया हुआ है। और चिकन ऐड करने के बाद अच्छे से हमने इसको मिक्स करना है और पाँच मिनट इसी तरह भूनना है हल्दी के साथ। तो देखिए पाँच मिनट अच्छे से भून लेंगे। रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE ज़रूर कर दें और वीडियो को एक लाइक भी ज़रूर कर दें। अब देखिए पाँच मिनट हो चुके हैं चिकन को भूनते हुए। तो यहाँ पर हमने प्याज ऐड कर दिए हैं, जो हमने आधे प्याज बचा कर रखे हुए थे कच्चे, वो ऐड कर देंगे।
और अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लेना है। अब फ्लेम को हमने यहाँ पर लो टू मीडियम कर लेना है और इसमें ऐड कर देना है दही। तो तीन बड़े चम्मच यानी तीन टेबल स्पून दही ऐड कर दिया है, हल्का सा खट्टा दही है और इसको हमने अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो देखिए अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया है और अब यहाँ पर कुछ पाउडर मसाले जाएंगे। तो धनिया पाउडर ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच यानी एक टेबल स्पून और एक छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर एक टीस्पून और एक टीस्पून नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा, जितना भी आप खाना पसंद करते हो। टेस्ट कर लीजिए, कम लगे और ऐड कर सकते हैं। अब अच्छे से मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब इसमें ऐड करेंगे एक बड़ा चम्मच यानी एक टेबल स्पून नारियल पाउडर यानी गरी का बुरादा, दो बड़े चम्मच दो टेबल स्पून खोआ यानी मावा और इसको अच्छे से हमने भूनना है। तो अब फ्लेम को आप हाई कर लीजिए और बहुत अच्छे से इसको भून लीजिए। मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुनना चाहिए। इसी के साथ ही यहाँ पर हमने आधा छोटा चम्मच संदल पाउडर ऐड कर दिया है। ये ऑप्शनल है, आप चाहें स्किप भी कर सकते हैं। जो लास्ट वीडियो मैंने अपलोड की थी बड़े के naan gosht की, उसमें बहुत सारे कमेंट्स आए थे, ये नहीं मिला था, तो आप स्किप कर सकते हैं। अब देखिए हमने जो बादाम काजू का पाउडर बनाया था वो भी ऐड कर दिया है और इसको ऐड करने के बाद आप भूनेंगे बहुत अच्छे से हाई फ्लेम पर, क्योंकि हम चिकन के साथ बना रहे हैं तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसको चिकन को गलने में। अगर हम बड़े के साथ या फिर मटन के साथ बनाते हैं तो उसमें टाइम लगता है। तो बस हम मसाले डालेंगे और इसको अच्छे से इसी टाइम पर हमने भून लेना है। देखिए गोश्त हमारा बहुत अच्छे से भुन चुका है। तो अब इसमें हमने पानी ऐड कर देना है हल्का सा चिकन को गलाने के लिए। तो यहाँ पर मैं एक कप पानी ऐड कर रही हूँ, टू फोर्टी एम एल का कप है। अगर आप ग्लास से ऐड कर रहे हैं तो आधा गिलास ऐड कर दीजिएगा। एक कप पानी ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अगर आपने अभी तक INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब इसको कवर कर देना है लो टू मीडियम फ्लेम पर हमने इसको पकने के लिए छोड़ देना है। पंद्रह पंद्रह मिनट के लिए छोड़ दीजिए। ये देखिए लो टू मीडियम फ्लेम पर हमने यहाँ पर पंद्रह मिनट के लिए छोड़ा था। अब चिकन इस कंडीशन में आ गया है, ये देख सकते हैं अच्छे से इसकी ग्रेवी बनने लगी है। तो हमने यहाँ पर आधा छोटे चम्मच केवड़ा वाटर ऐड कर दिया। ये केवड़ा एसेंस है, अगर आप केवड़ा वाटर ऐड कर रहे हैं तो एक टेबल स्पून ऐड कर दीजिए कर दीजिएगा। अब यहाँ पर अच्छे से भून लिया है और इसमें ऐड कर दिया है हमने दस से बारह मखाने। और बस ये हमारा chicken naan gosht बनकर तैयार हो चुका है। अगर आप इसमें थोड़ी सी ग्रेवी और चाहते हैं तो गर्म पानी ऐड कीजिएगा हल्की सी ग्रेवी के लिए, वरना ये ऐसे ही बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर हमने सर्व कर लिया है और मैं यहाँ पर रोटी के साथ सर्व करूँगी, तंदूरी रोटी के साथ। ये देखिए ग्रेवी भी बहुत अच्छी बनी है, एकदम दानेदार सा ये korma बनकर तैयार होता है, खुशबू वाला, तो ज़रूर ट्राई कीजिए। और यहाँ पर मैं तंदूरी रोटी सर्व कर रही हूँ इसके साथ। तो तंदूरी रोटी की रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी।
अब देखिए चिकन बहुत अच्छे से कुक हुआ है और इस रेसिपी को एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। शादियों वाली ये रेसिपी है, शादियों वाला इसमें टेस्ट और फ्लेवर आता है, खुशबू आती है, सारा घर महक जाएगा जब आप इस रेसिपी को ट्राई करेंगे और सभी को बहुत पसंद आएगी। तो एक बार तो ट्राई करना बनता है इस रेसिपी को। तो उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।